Hello dear students, welcome to Gurnoor Career Academy. आज के हमारे सबसे पांच इंपॉर्टेंट currentaffairs. देखिए जी आई टैग्स, जी आई का जो लिटिल मीनिंग होता है वो होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, एक जगह की काफी फेमस चीज। तो अभी जो है ये किस किस को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिला है, ये सीधा सीधा क्वेश्चन आता है। तो इसमें जालेसर धातु शिल्प जो कि क्या है, एक मेटल क्राफ्ट है, गोवा का मानकुरद मैंगो, तीसरा गोवन बेबिनका, चौथा उदयपुर कोफ्तागिरी मेटल क्राफ्ट और पांचवा बीकानेरी काशीदाकारी क्राफ्ट, छठा जोधपुर बंधेज क्राफ्ट और सातवां बीकानेर उस्ता कला क्राफ्ट। इन सबको जो है वो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन मिला है, जीआई टैग मिला है। डायरेक्ट क्वेश्चन आपको आ सकता है। आज का सेकंड करंट अफेयर वो है कि अभी एक नई बुक जो है वो रिलीज हुई है, जो है हाउ प्राइम मिनिस्टर्स डिसाइड, जिसको ऑथर किया है हमारे बहुत ही वयोवृद्ध जर्नलिस्ट, वेटरन जर्नलिस्ट, जिनका नाम है मिस्टर नीरज चौधरी। आज का हमारा थर्ड जो करंट अफेयर है वो है आदि पेरुकू। ये क्या है? ये तमिलनाडु का एक कल्चरल फेस्टिवल है जो कि किस चीज से रिलेटेड है? जो कि मॉनसून से रिलेटेड है। उन्होंने एक तरह से मॉनसून का स्वागत किया कि मॉनसून आप आइए और अच्छी तरह से बरसिए ताकि जो फसल है वो अच्छी हो सके। आज का फोर्थ और बहुत इंपॉर्टेंट, देखिए स्टार पीएम यशस्वी स्कीम, ये क्या है? ये एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम है जो किसने लॉन्च किया है? एनटीए। एनटीए क्या है? नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो क्या कर रही है, जो नाइन्थ से ट्वेल्थ के जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स है उनका एक एग्जाम लेगी और जो टॉप करेंगे उनको पंद्रह हजार बच्चों को स्कॉलरशिप दी जाएगी पिचहत्तर हजार रुपए से एक लाख पच्चीस हजार रुपए पर ईयर। बहुत important PM Yashasvi scheme, direct question आपको आ सकता है। आज का लास्ट करंट अफेयर जो है वो एक आइलैंड से रिलेटेड है, जो है कुरिल आइलैंड। अब ये क्या है? ये एक डिस्प्यूट आइलैंड है, डिस्प्यूटेड आइलैंड है जापान और रशिया के बीच में। और ये कहां पर है? ये सी ऑफ अखोतस के अंदर है।
यूक्रेन के साथ जब से रशिया की लड़ाई शुरू हुई है उसके बाद पहले ही रशिया के कब्जे में था और अब जो है वो जापान को लगता है कि शायद कुरील आइलैंड जो कि सी ऑफ ओखोत्स्क में है वो हमारे पास आ जाए। Thank you, keep tune to Gurnoor Career Academy.